हेलो फ्रेंब्स वेलकम टो यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो अपा भी ये समेस्टर सेकंड दी येडिये अपनी पोईम है वो अपा करन जा रहे हैं फस्ट आपा कीती सि पीपाज सांग ते अपनी सेकंड पोईम है अपरेंटली विद नो सर्प्राइज रितन बाय इमली इकंसन तो एपनी यॡियी पोईम है सेकंड पोईम है एस दे विच आपनु की दस्या गया जिडिय अपनी राइट रहे हो अपनु नेचर दे बारे दस यह नेचर दा नियारा एस पोहिम दा छिर्फ यह एड़ा कॉंसेप्ट है ओ ए लिया गया है इस पोहिम दे विच आपनों दिस्या गया है केड़ा अपना कोरा हुन दे कोरा फ्रॉस्ट जेसा नुँ बोल देने है ओ कोरा है किस तरह एक एड़ा फुल्ल है ओसनों तोड़ दनद है मतलब एक फुल्ल दा यह अबर्डर करद दनद है और अगया अपनों पोहिम दे विच ए सारा कुझी दिस्या जहन दा कि एड़ा ओह हो फुल्लन तोडद है मतलब कोरा विच है कि यह मेन वह आपा इस दा लांग क्वेश्चन करांगे हुना आपा कोमन सिर्फ एक उसले विचे तो अनु सारा कुछी ही पता चल जेगा अपा ज्यादा समान नहीं लबांगे इक बार मैं दिखा दिनना ए में पोइंट ने यडे तुसी ही नोट कर लगो अग्ये देखो अपा इस पोइम दा इडा लॉंग क्वेश्चन है कोमन लॉंग क्वेश्चन वह आपा कर दियां जिस दे विचे तो अनु सारी पोइम दे बारे पता चल जेगा कि की हैस पोइम द बिद नो सर्प्राइज तेल्स तोरी ओफ नेचर नेचर दी स्टोरी अपढ़ाँ दस देने शी तेल्स अबाउट अब फ्लावर विच इस इन फुल ब्लूम इक फ्लावर दी स्टोरी जो की मतलब पूरा खेला होया है but it is beheaded by frost frost द्वारा ओस नो मतलब उस दा गड़ा कटनता यांदा है फुल नो मार दिता यांदा है the frost is very powerful frost बहुत पावर फुल है but it didn't murder the flower intentionally पर एस ने फ्लावर नो जान बुज के नहीं मारया it destroyed the flower accidentally मतलब एस ने फ्लावर नो accidentally अचानक ही मतलब खत्म कर दिता in the play Emily says that clearly there is nothing to be surprised the Emily अपनों कहें दिया मतलब एस गल दे विचो कोई surprise नहीं हेगा मतलब एस विचो कोई surprise वाली गल नहीं हेगी कि को रे ने फुल नो या तवा कर दिता the sun passes on unaffected by this event it all happened as wishes of nature and approved by God एस सारा कुछ की है nature दी wish द्वारा होंदा है and God दी मंजूरी दिनार ही हो रहे है the poem also portrays the indifference जड़ी पोईम अपनों एक बे परवाही इंडिफरेंस होंदा है बे परवाही वारे दास दिया of nature nature दी ला परवाही दे बारे दास दिया अपनों and God दे परमात्मा दी कि कि द्दा नेचर दे परमात्मा जड़ी हो ना परवाह ने कोई उना ते असर नहींगा कि कोरे ने एक फुलनों कि खत्म कर देता the sun proceeds proceeds उन्दा मतलब अपना चाल दे रहा है अगे जाना proceeds unaffected जड़ा sun है उसते भी कोई असर नहींगा उनफेक्ट अपना चल दा है showing that nature has no concern for life or anything else के nature नो कोई परवार नहींगी जिन्दगी नी जा किसे होर चीज दी the sun simply goes on as it always has sun simply मतलब अपना चल दा जान दा जिस तरह की हर रोज जो हो चल देगा regardless of tragedy मतलब बिना त्यान दिते एस tragedy थे के फुल लेड़ा उस नो मार दिता गया एस tragedy थे बिना त्यान दिते अपना हो अग्गे चल दा जान दा है the cruelty of nature is approved by God जिड़ी nature दी एक cruelty है के फुल लेड़ा खत्म करना कोरे दुआरा एह सब कुछ की है God परमात्मा दी मंजूरी नार ही हो रहे है God himself is indifferent जिड़ा गौड खुद है वह भी मतलब लापरवा हैगा to the suffering in nature जिड़ी nature दी है suffering है उस दे विच गौड है जिड़ा खुद भी लापरवा है मतलब उस दे भी कोई असर नहींगा ए लाइन दिखो मैं दबारा रपीट कर देना God himself is indifferent to the suffering in nature मतलब नेचर दे विच जो suffering हो रही है God भी खुद लापरवा है उस दे लिए in fact असल दे विच की है he designed nature to be that way असल दे विच कहने दे गौड ने nature नो design ही इस तरह कीता है कि ए सब कुछ जएड़ा life जड़ी मौत है मतलब वो हो जिन्दगियां तबाह होनी है ओह लिखी होन दिया ने the poet defends the frost जड़ा poet है ओह फ्रोस्ट नो defend कर दा है कि frost ने फुल नो तोड़े है मतलब उसने जान मुझे के नहीं तोड़े है and the sun has been called blonde by her ते जड़ा sun है उसनो blonde blonde दा नाम देता है blonde मतलब पीड़े बाड़ा बाड़ा brown hairs brown hair बाड़ा दस्या गया है अपना ये सूर्ज नो नाम देता गया है in fact the frost is not guilty कहने असल विची एड़ फ्रोस्ट है कोर है येड़ा ओ गिल्टी नहीं हेगा कि उसने फुल नो खराब करता the sun withheld its warmth and let the frost do the dirty job केंदाा जेड़ा सूर्ज है उसने withheld हुना रोक के रुखना केंदा उसने अपनी येड़ी गर्मी येवो रोक के रुखी क्योंकि जो दो सूर्ज गर्मी जेकर सूर्ज दे करना आउनवी या तक कोरा येड़ा खहतम हो जिन्दा है इसलिए सूर्ज ने कहां दे अपनी गर्मी रोक के रखी ते ए जड़ा कम है dirty जड़ा है ज़ा जॉब है उसनु करन दिता कोरे नू के कोरे ने उसा फुल नू तबा करता क्योंकि सूर्ज ने अपनी गर्मी जड़ा हो लुका के रखी तांग करके फुल नू तबा हो गया of killing the फ्लावर मतल फुलनु मारंदा है रहा कम मैं करन देता दसन मूब्स ऑन अनकंसर्ण जिड़ा सन है मतल वह मूब्स अग्गे चलदा जानदा है बिना कसी चिंता दे और एसे ट्रैजडी तो बिना इफेक्टड मतल सूर्ज ते कोई प्रवाव नी के फुल लाइड़ा खराब हो गया कोरे दी वह जानदा क्योंकि ऐसने अगले दिन दवारा फेर उदे होने अगले जिदन की हर रोज हो होंदा है अगले दिन भी कहनते है उदे होना है इसली सूर्ज है यह जिसलिजड यह बिना रूखे अपना गे चलदा जानता है God also seems to be in favor of nature's action जड़ा God है, ओ भी nature दा जड़ा एक्शन है ओ से दे मतलब पक्थ दे विच्छ है He is glad to see that ओ मतलब खुश हुंदा है देखके To see that nature is functioning as he intended मतलब नेच्चर कहन दा ओ से तरह फंक्शनिंग कर रही है जिस तरह ओ चाओंद है ए देखके खुश हुंदा है परमात्मा The last line of the poem seems to state that जड़ी last line of poem दी मतलब किस तरह नज़र हो जिए अपनों कहन दी State that God is just as Impassionate and brutal as nature कहन दे God भी उसे तरह तरह ब्रूटल मतलब उसे तरह तरह बे रहम है जिस तरह दी की nature है So एसी अपनी poem I hope के तो अनू लगदा है तो अनू लगदा है के यड़ी poem है थोड़ी puzzling है के इस दे बिच की कही हैं देने But writer ने सिर्फ एही चीज लिखी है जो writer ने उसने nature नू लेके ही यड़ी poem हो लिखी है So एस poem दे बिचे सिर्फ एनना ही concept है So एसनो लेके ही पूरी poem है जड़ी हो लिख देती So I hope के जिनना भी जिनना पोईम दे बिचे जो कुछ है गया है उस देन आर लेटर ही मैं तो अनू इड़ा long question है इस दा comment बना के दिता है I hope के तो अनू समझ आई होवेगी जे कर वीडियो चंगी लगी है तो एसनो लाइक टे शेर जूरू करो और जे कर चैनल उपर नवे होता चैनल नो सबस्क्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना So मिल दिया अगली वीडियो लेके उदों तक देव इजाज़त Thank you so much